फिल्म दा कश्मीर फाल्स पर साउथ एक्टर प्रकाश राज का बड़ा बयान विवेक अगनी होतरी पर साधा निशाना विवेक अगनी होतरी की दा कश्मीर फाल्स इन दिनों चर्चा में है देश की कुछ लोगों की तरफ से फिल्म की निंदा की जा रही है कुछ नेता इसके पक्ष में तो कुछ इसके विरोध में लगतार बयान देते नजरा रहे हैं इस बीच मशूर सौथ एक्टर प्रकाश राज ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है प्रकाश राज ने जो कहा उससे पहले सोशल मीडिया यूजर्स के कुछ रियक्शन्स देखी एक सोशल मीडिया यूजर फिल्म को लेकर अपना पक्ष रखते हैं और ट्विट के माध्यम से कहते हैं जिन लोगों ने कभी कश्मीरी, लोगो, हिंदू, मुस्लिम या अन्य की दूरदर्शा के बारे में उत्सुख होने की परवा नहीं की वे अब एक फिल्म देखकर अपनी उदासिंता को दूर कर रहे हैं वही सोशल मीडिया यूजर मोहिद भान अपने ट्विट में अनुपम खेर के एक किरदार को पोस्ट करते हुए लिखते है अनुपम खेर एक ऐसे अभिनेता है जो कश्मीरी पंडितों के लिए एक बुरे विश्वास वाले अभिनेता है कश्मीरी पंडितों के इसकी अचानक से चिंता करने वाले अभिनेता के लिए सिर्फ पैसा ही माइने रखता है 2008 में सेयद अली शाह गिलानी की भूमी का निभाने में वैचारिक रूप से दिवालिया होने के कारण उन्हें कोई समस्या नहीं हुई लेकिन एक टोपी की बून पर पलायन का फैसला किया वहीं जाने माने एक्टर प्रकाश राज ने दगश्मीर फाइल्स पर फिल्म डारेक्टर से कहा प्रिय सर्वोच अभिनेता से निर्माता बने विवेक अगनी होतरी जी क्या आप इन फाइलों को भी हाथ से घुमाएंगे और उन्हें रिलीस करेंगे गोधरा फाइल्स, दिली फाइल्स, जी अस्टी फाइल्स, नोडबंदी फाइल्स, पोविट फाइल्स, गंगा फाइल्स आप एक्टर प्रकाश राज के इस तंच को कैसे देखते हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन मटन जरूर प्रैस करें ताकि बॉल्लवट गलियारों से जुड़ी हर अपडेट जल से जल्द आप तक पहुचती रहे सब्सक्राइब करें।